बिस्मिलाइ रामाई रहीम, असलाम लेकुम फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल CAC Guide Official और मैं हूं महूं हूं अधिरिफान वॉला पॉजिटिव एट्यूटीव टीटिवी टाइटीनियम धिंकिंग जैसा के आपको पता है स्टार्ट हो चुका है चाइ की category होगी वहाँ यहां पर CS scholarship admissions यहां पर कलिक करेंगे तो यह post है Harbin Institute of Technology हिट यह इस चैना की जो पहली यूश्टीज होती है मतलब जिनकी deadline सबसे पहले होती है वो यह university है इसकी deadline जो होती है 25 दिसंबर 2021 है ठीक हो गया deadline जो है mostly आप कहेंगे वो मेरे documents त्यार नहीं है मेरे acceptance letter म मैंने अभी नहीं लिए इसकी deadline पहले है तो कोई मसला नहीं है इसमें अगर आपका आपको acceptance letter ना मिला तो आप किसी without acceptance apply कर सकते हैं लेकिन आप उनको prefer कीजिएगा जिन मेंसे acceptance letter आपको मिले चलिए स्टार्ट करते हैं कि क्या हिसाब किताब है Harbin Institute of Technology है इसमें इसकी scholarship detail जो है यहां पर देख सकते हैं थार्टी चाइनीज गुर्मेंट स्कॉल्शिफ दौदर वाइस हैं इसमें यहां पर मैनिस 45 तक माइनस 45 तक होता है temperature इसका प्लस नहीं माइनस ठीक हो क्या यह मास्टर पीड के लिए student के लिए है 3000 master के लिए और 3500 जो है यह पीड के लिए online apply है और document send करने हैं मैं इसका बताता हूं कि क्या इसाब किताव है जो पुराने यूजर होंगे उनको तो पता होगा क्या online apply है और document send करने क्या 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 तरीक अगार है लेकिन इसमें मैं आपको मजीद बता देता हूं इनफ है लाजमी नहीं कि आपके पास आइट्स हो यह वो कोई मसला नहीं है और यह यूश्टी टॉप 10 में आती है चाइना में कैसे apply करना है सबसे पहले तो आपने यूश्टी का form फिल करना है सुरी ठीक है यह यह यहाँ पे लिंक यूश्टी का form कोई नहीं फिल करना सिर यह बहुत कठन काम होता है पाकिस्तान में से फुह समिट करयाना अगर आपका कोई दोस्त है या कोई कोई भी जानने वाला हैां चाइना में तो आप उनसे fee pay कर वा सकते है वह आपकी fee pay कर देगा इससे इजी हो जाता है, ओके हो गया, तो वो बंदे मिल जाते हैं, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, आप कहेंगे कि मेरा कोई जानने वाला नहीं है, यह वो बाद में इन्शालला हो जाएगा, टेंशन निश्टा, अच्छा, इसके बाद है कि डॉकुमेंट्स जो है, आपने य इसके अड्रेस के नीचे आपने बिलकुल जो है, क्लियर करके ब्रैकेट में लिख देना है, CSE Scholarship Application, मींज कि आपके अप्लिकेशन जो है, CSE Scholarship के लिए है, ठीक हो गया, उसके बाद ये, सिर्फ और सिर्फ ये फॉर्म फिल करना है, और इसमें, ये मैंने एक फॉर्म कैसे करना है, इसका लिंक मैं इधर डाल दूँगा, क्योंकि मैंने अभी रिसेटली वीडियो बनाई है, 45 मिंट की वीडियो थी, सारे के सारे मसाइल, मैंने उसमें बता दिया थे, कि लड़कुल कौन से मसले आते हैं, वो सारे के सारे जो है, इस वीडियो में आपको मिल जाएं इन सारे डाकुमेंट्स का आपने दो सेट बनाने है, इन सब के एक दो तीन चार्गे ग्यारा बनते हैं डाकुमेंट्स के लिस्ट ठीक है, इन डाकुमेंट्स का आपने प्रिंट निकलन निकालना है, मतलब कि आपके पास एक कापी हो गई, दोबारा इन ग्यारा डाकुमे यहाँ पे दिया गया है, ओक्यों हो गया यह थे सारे के सारे required documents आप कौन कौन से CSE का online form, यह जो आप यहाँ पे feel करेंगे ठीक है, यह feel जब करेंगे तो download कर लेंगे आप form वो download करेंगे, उसको print निकाल लेंगे, degree, highest degree उसके बाद transcript आपकी highest education research plan study plan no less than 800 words, तो यहाँ से आप download कर सकते हैं इनका format के, किस format के हिसाब से जो है, आपने बनाना है यह नहीं कि इनका, बाकि कुछ universities होती है, mostly universities का sample जो है, हमारे जो website भी दिया गया है, उसको आप follow करके बना सकते हैं, लेकिन कुछ universities कहती हैं कि जैसे यह university हिट है, उसके बाद Harvard Institute of Technology है, तो यह university जो हैं कहती हैं कि format जो है, आपने इस research plan proposal खा, इस हिसाब से बनाना है, यह दिगर study for master and doctoral degree, research title आपने यहाँ पे डालना है, उसके बाद अपना surname first name application कि डिपार्टमेंट में हाँ आप है, application major council, expected supervisor, अगर है तो ठीक है नहीं तो छोड़ दे research area, अगर आपके पास है तो ठीक है नहीं तो वो भी छोड़ दे और यह सारी चीज है, research background, research purpose and significance, literature review, significance preparations of the applicants, research method, यह सारी headings और इसमें यह सारी detail देनी है, अगर आप master student, अगर आपको नहीं पता है क्या, कैसे बनाना है, तो आप अपने हिसाब से जो आपको लगता है, research background आपका क्या है, वो उस हिसाब से आपने बनाना है, 800 words से कम ना हो, ठीक हो गया, और उसके बाद, दो recommendation letter आपके पास होना जाई है, मैंने आपको बताया था कैसे आपने find करने recommendation letter यहां से दिया गया होगा format, यह site पे, how to make recommendation letters, यह कहां पे है, यह देखें, ठीक हो गया, और उसके बाद passport की जो है, copy आपने upload करनी है, upload भी करनी है, और यह documents के साथ attach करनी है, home page जो होगा passport का, उसके बाद physical examination form, click here to download the physical examination form, आपने download कर लेना, English Profession Certificate आपके पास होना चाहिए, इधर आपने कहीं पे दिया गया होगा, English Profession Certificate आपने कैसे बनाना है, यह, यह, एक, दो, तीन, और English Profession Certificate यह देखें, चोहते नंबर पे है, ठीक हो गया, और करीम करीम करीमा रिकार्ड, आपके पास police के लिए certificate होना चाहिए, acceptance letter mandatory नहीं है, optional है, यहाँ पे अगर आपको मिल जाता है acceptance letter तो यह acceptance letter का जो है, format दिया गया है, इस निविश्टी का, तो यह, यहाँ से आप download कर सकते है, acceptance letter का format, ओके हो गया, यह है, यह acceptance letter का format, ठीक है, इसमें आपने, यह letter, same to same, आपने send करना है professor को, आपने कोई information अपनी यहाँ पर फिल नहीं करनी, यहाँ पर प्रफेसर अगर आपको कह देता है, कि आप यहाँ पर अपना name लिखने है, और यह सारी टेल आप अपनी फिल कर दें, यह अपनी फिल क गई थी, यहाँ पर, तो जब जैसे यह आप इस पर करेंगे, तो application जो आपकी slip एक होगी, वो आपने slip, original अपने पास रखनी है, उनकी photo copies जो है, करवा के, वो क्या करना है, documents के साथ, आपने, दो documents जो आप दो set बनाएंगे, एक copy जो है, दोनो sets के साथ, आप send कर देंगे, उ अगर तो आपका major, इस major में से है, ठीक है, फिर इन में है, list में, तो फिर ठीक है, आप apply करें, अगर नहीं है, तो फिर छुटी करें, इस university को आप छोड़ें, और किसी और university में apply करें, okay हो गया, ये थे master degree के, यहाँ भी applied economics है, management science and engineering है, business administration, public and management, material science and engineering, mechanical engineering, ये सारे civil engineering, ये सारे अपर्टमेंट आप देख सकते हैं, और ये साब major भी यहाँ पे दिये गया है, research field, P.A.D. का भी ऐसे ये doctoral degree के लिए, instrument science and technology, electrical engineering, power engineering and thermodynamics, ठीक है, thermophysics, computer science and technology, software engineering, control science, ये सारे यहाँ यहाँ पे दिये गया है, ये अपने ही साब से आप देख लिए जी का major, और इन में से specific किस major म आपका major in में है, तो फिर ठीक है, नहीं तो इस university को छोड़े और बाकी university का वेड़ करें, ठीक है, ये पिछले साल मैंने वीडियो बनाई थी, जो थी, आप यहाँ इस यहाँ पे कलिक करके पिछले साल में वाली वीडियो भी देख सकते हैं, कि पिछले साल जो वीडियो बन आता रहोंगे, good luck and take care of you sirs.